मुझा पर दोस्ताओं वो ज़रनगे नमामी केंगे आप सब का हादिट वागते रमेश कमार वीबलोक्स में अभी आप मोती बजाजों की प्रमुख मारकेट है सब्सक्राइब कर ना वीडियो को सकते हैं और रिवर का गटिंग की बात कहें तो दिवार राप्रिंग अभी मौसम की वजह से नहीं चल रहा है आनन आद नहीं ले सकती लेकिन आपको जल्द ही वीडियो के माद्यम से अपडेट मिल जाएगी तो आप आराम से रिवर राप् आपको हरी दूआर से समबन दिद जदने भी आप सब के कमेंड थे और साथ में हमारे इश्टरगाम पे भी कापी सरे मेसेज़ आ रहा था अर साथ में हमारे परस नम्बर मेख थी परस नम्बर आपको हमारी वीडियो पर मिल जाएगा आप चाहां ठीष क्रसकते हैं पूछ सकते हैं इंक्वारी कर सकते हैं अब देख रहे हैं आज भी आम वश्य मना रहे हैं कल आम वश्य कुछ लोग मना लिए आज कुछ लोग मना रहे हैं तदालू के संख्या आज भी काफी जादा दिखाई दे रहा है बारिस की बात कहें तो बारिस काफी तेज रात को पजस्म काफिश हो चुका है अप चाहिवर की पलानिंग कर सकते हैं रिशेकेस के प्लानिंग कर सकते हिर इस पफाड़ों सब्सक्राइस बच्त वरे है कंता चाहिए को परोगातार बाष करती है काभी परसानी हो सकती है अगर आप फैमिली के साथ है यंग है तो कोई दिक्त नहीं आप आराम से कहीं कभी यात्रा कर सकते हैं तोरी परसानी हो सकती है आप वो परसानी जेल भी सकते हैं लेकिन परसानी फैमिली के साथ है तो आप नहीं जेल पाएंगे क्योंकि काफी जादा रास्ते बंद हो जाते हैं लेर्स लाइन की वज़े से जग जग रास्ते बंद हो जाते हैं तो पहरे चलते हैं आपको सारे घाटों का द्रिश्य दिखाने से पहले अभी हम जा रहे हैं प्रमुग द्वार की ओर और प्रमुग द्वार से जब हम आएंगे तो हरकी पड़ी न और को कभी. य्यार आप अगर कंखल जाना चाहते हैं तो कंखल का भी हमने दिरिश्षय दिखा दिया सάλब जल की धारा नोर्मल है तो आप फर परी ठ्रिजबार में तो फर रादम, किशिए पात कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे देख रहें काविया चपल ऐसा ही बाहर में छोड़ देते हैं जब आप आएंगे तो आपको ढूनने में काफी आदा प्रसानी होगी जूता इस्टॉल में ही आप चपल रखें जो की निसूल का है किसी पारे की शूल का आपको नहीं देना पड़ेगा प्रमुगार ब्रमुकुन की ओर जाने के लिए आपको जूता चपल बहार रखने की जरुवत होती है जैसे कि हम आभी जा रहे हैं ब्रमुकुन के दूसरे ओर संजय सेटु पार करके तो हम आपको दिखाएंगे कि उधर चपल जोता रखने की जरुवत नहीं होती बाहर चलते हैं आपको आगे का द्रिश्य दिखाते हैं यह है हरकी पैड़ी जहां पे आप हजारों किलोमीटर धूर से आके यहां पे डुपकी लगाते हैं गंगर जी की पावन आर्थी के दर्शन करते हैं आज जलकी धारा कम कर दिया गया है क्योंकि जलकी धारा कम क्यों किया जाता है क्योंकि जैसे ही बारिश होती है जल की धार आचानक बढ़ने लगती है और हरकी पैडी में लाकों की संख्या में हजारों की संख्या में सद्धालों डुपी लगाते हैं तो कहीं अन्हों नहों जिसके वज़े से यहां पे जल की धार हमेशा कंट्रोल पे होती है क्योंकि यह यहां पर जो जलाती है वह बहराइस से ओके आती है और आप यहां पर पूरी तरह से सुरक्षित है और आप यहां पर बिरियर के अंदर जंजिर पकड़ के शनान करें तकि आप अपने आपको भी सुरक्षित रख सकें काफी सारे सद्धालूग हरी द्वर में जो होती है संध्या की आती जो की काफी ज्यादा रस होता है सद्धालूग संख्या काफी ज्यादा होती है उस टाइम तो आटी के लगबग 2-3 घंटे पहले आके जो आपको सीडिया दिखाय दे रही है यहाँ पर ही गंगजी के आर्ती के पावन द्रसन अच्छे से होती है तो लगबग आप डेर से 2 घंटे पहले आके यहाँ पर बैठ जाए आर्ती का एक्जेक्ट टाइम का है तो 6 बच के 45 मिनट है अगर आप टाइम को कभी आगे पिछे होते रहता है आप देख रहे हैं ज खड़ा नहीं वह पा रहे है क्योंकि जल्केदारक तेज है उतने भी नॉर्मल नहीं है जितना वह सोच रहे हैं देख रहे हैं यहाँ पर कमर इतना जल है जहाँ पर लोग इश्णान कर रहे हैं और हाप आप सबसे हाँ जुड़के निविदान है जैसे की वो माता जी अभी कपड़ा धो रही थी गंगा जी में तो ऐसा ना करें काफी सारे लोग यहाँ पर ऐसा गतीवीदी करते हैं जो कि सही नहीं है और साथ में काफी सारे लोग यहाँ पर पॉलीथीन के साथ कपड़े भी छोड़ देते हैं गिले कपड़े तो ना छोड़े यहां की सफ़वरस्ता बनाय रखने में आप मदद करें बारिस के बाद जो द्रिश्य है वो काफी अच्छा हो चुका है कल काफी तेज उमस वाले गर्मी हो रही थी इतनी तेज गर्मी बहुत दिनों बाद हुई थी जैसे ही आप फेन से दूर आते या फिर एसे से दूर निकलते तो आपको पछीना से लटपत होना पड़ता इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही थी गर्मी ऐसे हरकी पैड़े गंगा घाटों में अगर धूप न रहे तो काफी ठेंड़े हावा चलती है ऐसे किसी पैड़े को दिक्कत नहीं होता है देख रहे हैं कुछ लोग अभी भी वह पॉलिथीन ओड़े हुए हैं क्योंकि बारिस अभी भी हल्की हल्की सी हो रही है नहीं के बराबर है अब देख रहे हैं सबसे बड़ा घाट है ये मालवी घाट और मालवी घाट में ये सद्धालू जो की है इस्टन करने कोशिश कर रहे हैं चोट लग सकती है सामने बड़ा सा पत्थर आपको दिख रहा होगा जल जिसके उपर से आ रहा है इस तरह भी आपको कहिने की पत्थर देखने को मिलता है कई जो लोगों को चोट भी लग सकी है और ये आप देख रहे हैं इस तरह की पोटली गंगा जी में ना फेके उमीदे वीडियो आपक नमामी गंगे